खिलो दोस्तों आपका स्वागत है हमारे चैनल दे स्टोरी नॉलेज में आज हम आपके लिए लेकर आए हैं डेल कानेगी की बुक हाउ टू स्टॉप वरियंग और स्टार्ट लिविंग की समरी ऐसी क्या चीज है जो अभी आपको तन कर रही है वो चाहे जो भी चीज हो मगर आपकी ये टेंशन आपको जीने नहीं दे रही आपके अपनों से दूर कर रही है आपकी सकसेस और खुशियां आपसे चीन रही है तो क्या आप जिन्दगी भर टेंशन में रहना चाहते है या फिर खुल कर अपनी जिन्दगी जीना चाहते है इस किताब में आपको ऐसे effective तरीके मिलेंगे जो आपको हर problem से चुटकारा दिला देंगे क्या आपकी आदत है कि आप हमेशा पुरानी बातों का पच्टावा करते रहते है या फिर हमेशा future की चिंता में डूबे रहते है तभी कभी लोग इतनी टेंशन लेते है कि वे अपने present को ही भूल जाते है क्या आपको लगता है कि आप एक भरपूर जिन्दगी जी रहे है हर दिन को भरपूर जीए स्प्रिंग के सुहाने दिन में एक जवान medical student अपने future के बारे में सोच रहा था क्या वो final exams पास कर पाएगा स्कूल खत्म होने के बाद उसे कहा जाना चाहिए कैसे वो अपने करियर शुरू करेगा वो लड़का यही सब सोच रहा था उसके हाथ में एक किताब थी जिसे वो उस टाइम पढ़ रहा था कि तभी उसे उसमें लिखे ऐसे 21 वज मिले जिन्हें पढ़कर वो इंस्पाय हो गया आने वाले टाइम में वो मेडिकल स्टुडेंट अपने जेनिरेशन के सबसे सक्सेस्फूल डॉक्टर्स में से एक था उसने फेमस जॉन होपकिन्स मेडिकल स्कूल को लीड किया और वक्सफोर्ड युनिवसिटी का एक बहुत ही रिस्पेक्टिग प्रोफेसर बना और वो नौजवान था सर विलियम ओसिर जो 21 वाद सर विलियम ने पढ़े वे थे दूर जो धुन्धला दिखाई दे रहा है उसे देखना हमारा में काम नहीं है बलकि जो क्लियरली हमारे हाथ में है उसे देखना है इसका मतलब है कि हम इन कामो या टास्क पर ज्यादा फोकस करें जो हमें अभी करने हैं बजाए इसके कि हम फ्यूचर के बारे में टेंशन ले सर विलियम ने यल युनिवसिटी में एक स्पीच दी थी जिसमें उन्होंने स्टुडेंट्स को डे टाइट कमपार्टमेंट में रहने के लिए एंकरेज किया सोचो कि आप अपने पास्ट के दर्वाजे लॉक कर सकते हो फिर आप अपने फ्यूचर के दर्वाजे भी लॉक कर लेते हो तो अब आपके हाथ में जो बचेगा वो है आपका प्रेजन्ट यानि आज और अभी टाइट कमपार्टमेंट का मतलब है हर एक दिन के हिसाब से जीना खुद को अलाव करें कि आप सिर्फ उस चीज के बारे में सोचे जो उस वक्त आपके सामने मौजूद है अपने दिमाग को पास्ट या फ्यूचर में न भटकने दे सर विलियम का ये मतलब नहीं था कि आप फ्यूचर के लिए बिल्कुल भी प्रीपेर ना हो मगर उसको लेकर फिक्र करने के बजाए अपनी सारी एनरजी आज के टास्क में लगाए तो ज्यादा फाय दिमंध है जो भी करे उसे पूरे दिल से करे अपना बैस्ट दे बस यही आपको करना है फिर तो आपका फ्यूचर बढ़िया होगा ही होगा रेट का एक दाना एक टाइम में एक टास्क एक दिन में हम अपने पास्ट और फ्यूचर के बीच में खड़े रहते है पास्ट एक लंबी हिस्ट्री है और फ्यूचर बहुत बढ़ा है किसी ने इसे नहीं देखा और हो सकता है कि हम इतनी लंबी जिन्दगी ना जी पाए तो फिर क्या फाइदा की गुजरे हुए और आने वाले टाइम के बारे में सोच सोच के परेशान हो हमें फिर्ट करनी चाहिए तो सिर्फ आज की दिन रात फिक्र करने से बहुत से लोग बीमार भी पढ़ जाते है ऐसे लोग नर्वस ब्रेकडाउन या फिर एक्स्ट्रीम बोडी पेन के शिकार होते है इससे तो अच्छा है कि उन कामों पर ध्यान दिया जाए जो हमें आज करने है सुबह उठने से लेकर रात सोने तक हमें बस अपने आज में जीना चाहिए इससे नींद भी अच्छी आएगी और आने वाली सुबह भी फ्रेश होगी मिशिगन की मिसेजी के शील्ड के सुसाइट करने तक की नौबत आ गई थी कि तभी उन्होंने अपने आज में जीने की इंपोटेंस समझी अपने पती की मौत के बाद वो गरीबी जेल रही थी और काफी डिप्रेस्ट हो गई थी मिसेज शील्ड किताबे बेचने के अपने पुराने धंदे पर लग गई उसे लगा काम करने से उनका मन बहल जाएगा मगर अकेलापन एक बिमारी की तरह होता है जो धीरे धीरे आता है अकेले खाना, अकेले ड्राइव करना, यही अकेलापन उसे अंदर ही इंदर खा रहा था उपर से कोई स्कूल उसकी किताबे खरीदने को तयार नहीं था उसे कहीं भी सक्सेस नजर नहीं आ रही थी जब जीने की कोई वजह ना लगे तो इंसान तूट जाता है मिसिज शील्ग्स पूरी तरह हो प्लेस हो चुकी थी तंग आकर उसने अपनी जान देने की ठान ली मिसिज शील्ग्स को कार पेमेंट और रूम रैंट का भी इंतेजाम करना था उसे लगने लगा कि शायद उसे खाने के भी लाले पर जाएगे अगर बिमाग पड़ी तो डॉक्टर की फीस कहां से लाएगी जो एक चीज मिसिज शील्ग्स को सुसाइट करने से रोक रही थी वो ये कि अगर वो मर जाएगी तो उनकी बहन को बेहत दुख होगा और वो बेचारी फ्यूनरल का खर्चा नहीं उठा पाएगी फिर एक दिन मिसिज शील्ग्स ने एक आर्टिकल देखा इसे पढ़कर उन्हीं जीने की हिम्मत मिली उस आर्टिकल में लिखा था समझदार आदमी के लिए हर एक दिन नया होता है उसने वो आर्टिकल वहां टान दिया जहां रोज उसकर नजर पढ़ सके उसने अब अपने पास्ट को भूल कर और आने वाले कल की फिक्र छोड़कर जीना सीख लिया था मिसिज शील्ग्स रोज सुबह उटकर खुद को रीमाइंड कराती थी आज एक नई जिन्दगी की शुरुवात है मिसिज शील्ग्स अपनी गरीबी और अकिलेपन के दर से बाहर आप आए उसने खुशार और पोजिटिव तरीके से जीना सीख लिया था उसका हर दिन अब बहतरी गुच्रने लगा क्योंकि वो बस अपने आज को जीने लगी थी बस एक बात उसने दिमाग में रखी, समझदार आदमी के लिए हर दिन नई जिन्दगी है हम क्यों अपने प्रेजन से दूर भागते हैं? क्यों हम हमेशा फ्यूचर के सुहाने सपने देखते हैं और आज की खुशियों को नजर अंदाज कर देते हैं? जब हम बच्चे थे तो जल्दी से बड़े होना चाहते थे और जब बड़े हो जाते हैं तो शादी करने के सपने देखते हैं फिर एक दिन हमारी शादी भी हो जाती है तब हम रिटायर्मेंट के सपने देखने लगते हैं और जब फाइनली रिटायर्मेंट का दिन आता है तो हमें महसूस होता है कि हमने कितना कुछ खो दिया जिन्दगी जिसे हम देर से समझते हैं दरसल हर दिन हर पल को जीने का नाम है एक कुरानी रोमन कहावत है कापे डियम जिसका मतलब है दिन को भरपूर जियो आप अपनी जिन्दगी के चाहे किस मोल पर हो इसे एंजॉय करो इसे जियो जिन्दगी में जो भी मिला है उसे सरा हो ना पास्ट की फिक्र करो ना फ्यूचर की बस उस पर फोकस करो जो आज करना है क्योंकि पास्ट आपको बस उदास करेगा जो भी बुरी यादे है रीग्रेट से उन सब को पीछी छोड़ दो जो हो गया उसे भूल जाओ और जहां तक फियूचर की बात है तो आने वाले कल में कई बाते हो सकती है आपके फिक्र करने से कुछ होने वाला नहीं जो होना है वो तो होकर रहेगा आज के बारे में सोचे आज आज आपके क्या टास्क है अभी इस वक्त आप कहा है अपने आज को अप्रेशियेट करे हर रोज एक जिंदगी जीए जो 24 गंटे आपको मिले है सिर्फ उन पर फोकस करे और ये देखे कि इन 24 गंटों को आप कैसे बहतरीन बना सकते है क्या आप ये 24 गंटे सिर्फ टेंशन में गुजारेंगे या फिर इन्हें आप अपने करिया अपने करीबी लोगों और जिंदगी की खुशियों को एप्रिशियेट करने में बिताएंगे आप देखेंगे कि कैसे हर एक दिन भर पूर जीकर आपको जिंदगी से कितना कुछ मिल सकता है आप हर पल का मज़ा लेंगे और अपने हर टास्क पर फोकस कर पाएंगे जैसा कि सर विलियम ने कहा है जितनी भी सक्सेस मुझे मिली है उसका सारा क्रेडिक मैं फ्यूचर की फिक्र छोड़ कर अपने आज के टास्क को पूरा करने की पौवर और अपना बहतरीन करने की कोशिश को देता हूँ अपनी पतनी को बरतन साफ करता देख मैं बेफिक्र जिंदगी जीना सीख गया महान विलियम वूड पेट के जानलेवा दर्द से परेशान रहते थे उन्हें इतना दर्द होता था कि वो रात में सो नहीं पाते थे उनके पिता की स्टमक कैंसर से मौथ हुई थी महान वूड को लगता था कि उन्हें भी शायद यही बिमारी है विलियम वूड अपना चेक अप करवाने हॉस्पिटल गए एक स्पेशलिस्ट ने उनका एक्जामिन किया डॉक्टर ने उन्हें बताया कि उनकी स्टमक का एक्सरे एकदम क्लियर है उसने उन्हें कुछ दवाया लिख के दी जिससे उन्हें आराम आ जाए और चैन से सो सके डॉक्टर ने ये भी कहा उनके स्टमक पेन की बजह उनका एमोशनल स्ट्रेस है महान विलियम वूड बहुत बिजी रहते थे उन पर हमेशा अपने टास्क फिनिश करने की धुन रहती थी जिससे वो आराम नहीं कर पाते थे वोई हमेशा जल्दी में रहते थे और आंक्शियर्स और टेन्स फील करते थे एक वक्त में उनके दिमाग में हजार बाते आती थी फिर उन्होंने अपने डॉक्टर की एडवाइस फॉलो करनी शुरू कर दी उन्होंने हर जिम्मेदारी अपने सर लेने की आदत छोड़ दी और अब वे हर मंडे रेस्ट करने लगे थे एक दिन में अपनी डैस्ट साफ कर रहे थे जिसमें उन्हीं कुछ ऐसे नोट्स और इंपोर्टेन्ट पेपर मिले जो अब काम के नहीं थे एक एक करके विलियम ने वो सारे पेपर दस्ट बिन में फेक दिये तब ही उन्हें एक आइडिया आया कि जैसे वे वेस्ट पेपर दस्ट बिन में फेक रहे हैं उसी तरह बीते हुए कल की हर प्रॉबलम को तोड़ मरोड कर अपनी जिंदगी से बाहर फेका जा सकता है अपने पास्ट का बड़न लेकर चलने का कोई फायदा नहीं है अच्छा होगा कि उसे भी किसी रद्धी पेपर की तरह फेक दिया जाए एक दूसरे मौके पर विलियम गूर ने देखा कि उनकी पतनी बरतन साफ करते हुए कुछ गा रही थी उन्होंने खुद से कहा देख बिल तुम्हारी बीवी कितनी खुश लग रही है हमारी शादी को अठारा साल हो गए है और वो इतने सालों से बरतन धो रही है विलियम ने सोचा अगर उनकी बीवी को पहले ही पता होता कि शादी करने के बाद उसे इतने सालों तक बरतन धोने पड़ेगी तो वो शायक कभी उनसे शादी के लिए हा नहीं करती महान विलियम वुड को ररेयालाईज हुआ कि उनकी बीवी को ये काम जरा भी बुरा नहीं लगता क्योंकि वो हर रोस के हिसाब से बरतन धोती है उसके कल के गंदे हुने वाले बर्तनों की फिक्राज नहीं है और ना ही वो उन बर्तनों के बारे में सोचती है जो उसने कल साफ किये थे उन्हें समझा गया कि उनकी बिमारी की वजह यही है कि वे हर काम तुरंट पूरा करने की कोशिश में लगे रहते है वो दरसल कोशिश कर रहे थी कि आज के बर्तन, पीछले दिन के बर्तन और आने वाले कल के बर्तन जो अभी गंदे भी नहीं हुए उन सब को वे आज ही साफ कर ले किसी भी सूरत में और यही विलियम गुड की सबसे बड़ी गलती थी जो उन्हें रियलाइज हुई वे दूसरों को हमेशा सही धांग से जीने की नसीहत देते थे मगर खुद अमल करना भूल गए थे महान विलियम गुड ने जब अपना रूटीन चेंज किया तो उन्हें नींग भी बड़िया आने लगी और उनका स्टमक पेन भी गायब हो गया था ये याद रखे कि हर दिन को उस दिन के हिसाब से जिये क्योंकि जब आप बीते हुए और आने वाले टाइम का बड़न लेकर चलेगे तो होगा कुछ नहीं बस आपकी बॉड़ी सफर करेगी और लास्ट में आपके हाथ कुछ नहीं लगने वाला वक्त हर चीज का मरहम है लुइस मोंटेंग जूनियर को लगता था कि उन्होंने अपनी जिन्दगी के 10 साल खो दिये है और वो वक्त था उनकी 18 से 28 की उम्र का लुइस को ऐसा इसलिए लगता था क्योंकि वे तब हर चीज की फिक्र करते थे अपनी जॉब परिवार खेल था और कई तरह की इन्सिक्यूरिट उन्हें थी जबकि वे साल उनकी जिन्दगी का सबसे बैस्ट टाइम हो सकता था मगर उन्होंने उसे टेंशन में खो दिया कि उनमें इतना confidence तक नहीं था कि वे अपने employer को अपनी खूबिया बता सके और तब एक दिन उनके साथ कुछ हैसा हुआ जिसने उनकी जिन्दगी को बदल कर रख दिया वे एक ऐसे इनसान से मिले जिसकी जिन्दगी में उनसे भी ज्यादा प्रोब्लेम्स थी फिर भी वो खुश लग रहा था उस आदमी का नाम बिल था बिल 1929 में अपनी सारी जमापुंजी गवा चुका था फिर दुबारा 1933 में भी उसके साथ यही हुआ था 1937 में भी वो बैंकराप्ट हुआ था हालांकि उसने काफी परेशानिया झेली थी मगर वो फिर भी नहीं तूटा उसने कितने ही लोगों से कर्स ले रखा था कई सारे लोग उसके दुश्मन थे तब भी वो मजबूती से खड़ा था लूइस को बिल से जलन हो रही थी कि वो उसकी तरह स्ट्रोंग थ्यू नहीं है बिल ने लूइस को अपना सीक्रेट बताया उसने कहा कि अगली बार जब कोई बड़ी मुसीबत आये तो पेपर की एक शीट और एक पेंसिल अपने पास रखे जो भी प्रॉब्लम उसे फेस करनी पड़े उसकी डिटेल उस पेपर में लिखने के बाद वो उसे अपने डैस्ट की किसी ड्राव में डाल दे दो हफ़ते बाद फिर से वो पेपर पड़े जो तुमने उस पेपर में लिखा था अगर वो अब भी तुम्हें तन कर रहा है तो वापस उसे फिर से दो हफ़ते के लिए ड्राव में रहने दे आपकी परिशानियों वाली वो लिस्ट अभी भी ड्राव के अंदर है मगर इस बीच आपके आसपास काफी कुछ बदल गया होगा आपने नोटिस भी नहीं किया होगा मगर आपकी कुछ प्रॉबलम अपने आप ही सोल हो गई होंगी बिल कहते है मैंने महसूस किया कि अगर मैं पेशेंस रखता हूँ तो मेरी सारी चिंता फिक्र ऐसे गायब हो जाती है जैसे हवा निकलने से बलून फुस हो जाता है लुईस को बिल की एडवाइस हमेशा याद रही इससे उनको बहुत सी चीजों में मदद मिली तो अभी आपको किस बात की फिक्र सता रही है आपको एहसास होगा कि जो अभी सौल नहीं हो रहा वो टाइम के साथ खुद ही सौल हो जाएगी ऐसे पांच तरीके जिसे लेखक अपनी चिंता दूर करने के लिए यूज करते है प्रोफेसर विलियम फैल्क्स को लगता था कि उनकी आँखे अब नहीं रही पांच मिनट कुछ पढ़ते ही उनकी आँखे दुखने लगती थी उनसे खिलकी के बाहर भी नहीं देखा जाता था ऐसा लगता था जैसे कोई उनकी आँखों में सुई चुबो रहा है मगर जब उन्होंने स्टुडेंट्स को एड्रेस करने के लिए उनकी तरफ देखना शुरू किया तो उन्हें आँखों में पेन महसूस ही नहीं हुआ वे पूरे 30 मिनट तक इसी तरह स्पीच देते रहे प्रफेसर विलियम को लगा कि अपने टीचेंग के पैशन की वजह से उन्होंने अपने दर्द को जीत लिया था जब उनका दिमाग कोई बेहत जरूरी काम में लगा होता है तो उन्हें अच्छा महसूस होता है टीचेंग के लब ने प्रफेसर विलियम को जिन्दगी जीना और इसे एंजोई करना सिखा दिया था वो अपना हर दिन ऐसे जीते थे जैसे कि वो उनका पहला और लास्ट डे हो जब वे सुबह उठते थे तो अपने स्टुडेंट से मिलने का वेट करते थे ये उनका एंथूसिये समही था जो उन्हे सारे दुख दर्द से निजात दिलाता था और अपने पेल और दुख से चुटकारा पाने का ये पहला मेथट है और दूसरा मेथट जो प्रफेसर विलियम ने अपनाया वो था कि कोई अच्छी सी किताब पढ़के टेंशन से दूर रहे जब आप कोई बुक पढ़ते है तो आपका दिमाग उसमें इतना डूब जाता है कि आपको और कुछ याद ही नहीं रहता तीसरा मेथट है फिजिकल एक्टिविटी एक बार प्रोफेसर विलियम डिप्रेस्ट हो गए थे उन्होंने क्या किया कि खुद को कई तरह की फिजिकल एक्टिविटी में लगा लिया वोई हर सुबल टेनिस खेलने लगे फिर नहाने के बाद वे अपना लंच लेते थी दोपहर में वो गोल्फ खेलने चले जाते और कभी-कभी रात में घंटों तक दांस करते रहते उन्होंने महसूस किया कि जब उनकी बॉडी पसीना बहाती है तो दिमाग से ओटोमेटिकली सारी परेशानिया गायब हो जाती है चौथा मेथट है खुद को किसी भी तरह के प्रेशर और जल्गबाजी से दूर रखे प्रफेसर विलियम को कनेक्टी कट के फोमर गवर्नर विलबूर क्रॉस से एक एड़वाइस मिली मिस्टर क्रॉस ने उन्हें बताया कई बार मुझे एक ही साथ में कई सारे काम करने होते हैं जिससे मैं प्रेश में आ जाता हूँ, तब उस वक्त में क्या करता हूँ कि रिलेक्स बैटकर बस अपना पाइप पीता रहता हूँ और कुछ नहीं। टेंशन भगाने का प्रोफेसर विलियम का पांचवा और लास्ट मेथड है, ये याद रखना की टाइम और पेशन्स हर प्रोब्लम को सॉल्व कर देता है। कोई भी मुश्किल आये वे उसे एक अलग सोच के साथ देखते हैं। प्रोफेसर विलियम खुद से कहते हैं, दो महीने हो जाने दो फिर मैं इसकी परवा नहीं करूंगा तो अभी क्यों करो। रहने की कोशिश करें। एक-एक करके ही अपनी हर रिस्पोन्स अबिलिटी पूरी करें। कैसे जॉन डी रॉकफेलर 45 सालों तक उधार की जिन्दगी जीते रहे। 33 की उमर में जॉन डी रॉकफेलर सर मिलेनियर बन गए। जब वे 43 के हुए उस वक्त तक उनकी कमपनी स्टैनफोर्ड आयल लार्जेस्ट मोनोपली कमपनी बन चुकी थी। मगर 33 साल के होते होते उनकी बिजनेस धीमा पढ़ने लगा था। जॉन डी अपने जीवन की उचायों को छू लेते मगर उनकी हेल्थ गिरने लगी थी। डॉक्टर के हिसाब से ऐसा उनकी लाइफ स्टाइल की वज़े से हुआ था। जॉन डी अपने बिजनेस की दिन रात फिक्र किया करते थे। उनके बाल गिरने लगे थे वे टकले हो गए थे। तभी वे एक स्ट्रोंग इंसान हुआ करते थे मगर अब काफी कमजोर हो गए थे। उनकी स्किन भी अब पीली पड़ गई थी। जॉन डी के पास सरा भी फुरसक नहीं होती थी। किसी भी शौक या आराम के लिए उनके पास वक्त ही नहीं था। बस पैसा कमाना ही उनका मकसद बन गया था। जिसकी वजह से हर टाइम प्रेशर और टेंशन में रहते थे। जॉन डी हमेशा खुद को ये रिमाइंड कराते थे कि शायद उनकी सकसेस टेंपररी थी। उनके बिजनेस पार्टनर जॉस गार्डनर उन्हें सेलिंग के लिए इन्वाइट करते मगर जॉन डी कभी नहीं जाते थे। उनका वीकेंड भी ऑफिस में ही गुजरता थ वो हसना भूल गए थे, सब उनसे डरते थे। जॉन डी किसी की भी अच्छाएं नहीं देखते थे। और एक दिन वो भी आया जब उनकी मोनुपॉली फेल हो गई। उनके राइवल्स पूरी पौवर से वापस आ गए थे। उनकी आयल कमपनी ने जिन लोगों को अब्यू या तो वे कमपनी चुने या फिर अपनी हेल था। अगर वे रिटायर नहीं हुए तो तिरपन की उम्र में मर सकते थे और उनकी मौत का कारण होगा उनका डर, लालच और टेंशन। तो आफिर जॉन डी को अपनी कमपनी चौनी ही पड़ी। उनके डॉक्टर्स ने उन्हे फॉलो करने के लिए तीन हिल्थर रूस बताए। पहला तो ये कि कभी टेंशन ना ले। जॉन डी को हर हाल में टेंशन देने वाली बातों से दूर रहना था। दूसरा की उन्हें पूरा रेस्ट करना है। रेस्ट के साथ साथ किसी भी तरह की एक्सरसाइज करनी जरूरी है। उन्हें आउट्डोर एक्टिविटी अपने रूटीन में शामिल करना चाहिए और तीसरी खास बात की अपने डाइट को हमेशा मोनितर करना है। जो भी खाना है सही अमाउंट में खाना है। जब जॉन डी ने ये सारे रूस फोलो करने शुरू कर दिये तब जाकर उ वो तिरपन की उमर में मरने वाले थे मगर वे अगले 45 सालों तक जिये। उन्होंने गोल्फ खेलना शुरू कर दिया था और अपने कई सारे नेबर से दोस्ती भी कर ली थी। थोड़ी बहुत गादनिंग भी शुरू कर दी थी। यही नहीं अब वे गाने भी लगे थे। मगर सबसे बड़ा चेंज जो जॉन डी की जिन्दगी में आया वो ये कि वे अब दुसरों की परवा करना सीख गए थे। जब वे रिटायर हुई तो उनके पास काफी वक्त था सोचने के लिए। जॉन डी ने महसूस किया कि जितना पैसा उनके पास था उससे वे ना जान कितने ही लोगों की जिंदगी में खुशिया ला सकते थे। अब उन्होंने पैसे कमाने के बारे में सोचना छोड़कर लोगों की हैल्प करने लगे थे। जॉन डी ने लेक मिशिगन के एक छोटी सी कॉलेज की मदद भी की। उन्होंने मिलियंस इन्वेस्ट करके इसे बं बिमारी फैल गई थी जो भी इस बिमारी से इंफेक्ट होता था उसके इलाज में 50 सेंट लगते थे जॉन डी ने इस बिमारी से लोगों को बचाने के लिए एक ही बार में मिलियंस डोनेट कर दिये ताकि इस बिमारी से एक बार में ही हमेशा के लिए चुटकारा पाया जा सक और यही से रॉकफेलर फांडेशन की शुरुवात हुई आज रॉकफेलर वक वर्ल्ड वाइड ओर्गनाइजेशन बन गया है जिसका एम है बिमारियों और जानकारी के अभाव से लड़ना रॉकफेलर ने कई रिसर्च के लिए फंडिंग भी की है जॉन डी की हेल्प की अपना सारा पैसा डोनेट कर दिया उनकी कमपनी स्टैन्फोर्ड आयल कमपनी कोर्ट के से जहार गई थी जिसकी वजह से उन्हीं कई मिलियन्स का नुकसान भी हुआ मगर जैसा कई लोगों को लगा कि वे तूट कर बिखर जाएंगे मगर ऐसा नहीं हुआ जॉन डी अब अपनी जिन्दगी से खुश थे जॉन डी ने अब बेवजह फिक्र करना छोड़ दिया था इन्होंने अब जीना सीख लिया था और वे पूरे 98 सालों तक जिये ये बुक आपको बताएगी कि किस तरह एक वक्त में ही काम करें जिस पे आप पूरा ध्यान लगा पाए अपना सारा एफोर डाल पाए बस अपने पास को भूल जाए सिर्फ प्रिजन्ट पर सारा ध्यान दे जो सामने है बस उसी पर फोकस करें कि आज आपको क्या काम करने हैं आपके टास्ट क्या है खूब मेहनत करें अगर आप अपना बैस्ट एफोर देंगे तो फ्यूचर अपना ध्यान खुद ही रख लेगा आपने इस किताब से बेफिक्र जीने के कई तरीके सीखे हैं तो जो आपके लिए बैस्ट है आप वो चूज कर सकते हैं जो कुछ भी आपने आज सीखा उसे अपलाई करके देखिए तो दोस्तो यह थी How to Stop Worrying and Start Living Book की समरी हमारा लक्ष है कि आप हमारे वीडियो से हर दिन कुछ न कुछ सीखे और इससे अपने जीवन को बहतर बनाएए आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट में बताये इस वीडियो को लाइक करे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करे और इससे अपने दोस्तों की साथ शेयर करना अब भूले, मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद